नमस्कार बच्चों। बच्चों, उम्मीद है आप अपने स्थान पर स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। बच्चों, आज हम कक्षा छः का अध्याय का नाम है अशोक, एक अनोखा सम्राट जिसने युद्ध का त्याग किया। बच्चों, आप सोच रहे होंगे कि ये अशोक कौन है और उसको अनोखा क्यों कहा जाता है और उसने युद्ध का त्याग क्यों किया। तो बच्चों, आइए हम सबसे पहले अशोक के बारे में जानते हैं कि अशोक कौन था। बच्चों, अशोक एक राजा था और कह सकते हैं कि एक सम्राट था जो मौर्य वंश से संबंधित है। आप सोच रहे होंगे कि ये मौर्य कौन है और ये वंश क्या होता है। बच्चों, आपने पिछले अध्यायों में देखा कि किस प्रकार जो पहले जनपद थे बाद में महाजनपद बन गए, अर्थात उनका जो क्षेत्र था बहुत ज़्यादा बड़ा होता चला गया। और इन्हीं महाजनपदों में किस प्रकार हम देखते हैं कि 16 महाजनपद जो थे उभर कर सामने आते हैं और उनमें से जो मगध महाजनपद था किस प्रकार उसने अपने क्षेत्र का विस्तार किया और धीरे-धीरे एक राज्य से अपने आप को साम्राज्य की तरफ लेकर चला गया, अर्थात राज्य से साम्राज्य बन गया। अब आप सोच रहे होंगे कि ये राज्य क्या होता है और साम्राज्य क्या होता है, इन दोनों में फ़र्क क्या है। अगर देखा जाए तो राज्य और साम्राज्य में कई प्रकार के अंतर देखने को हमें मिलते हैं। पहली बात तो ये है कि जो, जो राज्य होता है उसका जो क्षेत्र होता है वो छोटा होता है, जबकि जो साम्राज्य होता है उसका जो क्षेत्र होता है वो बड़ा होता है। एक साम्राज्य कई राज्यों को जीत करके अपने साम्राज्य में शामिल करता रहता है और उसका आकार बड़ा होता रहता है। इसके साथ-साथ और क्या होता है, क्योंकि जो साम्राज्य है उसका क्षेत्र बहुत बड़ा होता है और इसलिए उसको बचाने के लिए, उसकी रक्षा करने के लिए उसके पास जो सेना होती है वो ज़्यादा होती जाती है, जबकि राज्य के पास जो सेना होती है वो छोटी होती है, कम होती है। और इसी प्रकार जो राज्य होते हैं वहाँ पर कर्मचारियों और अधिकारियों की जो नियुक्ति होती है वो कम होती है, जबकि साम्राज्य के अंदर क्या होता है, जो कर्मचारी और अधिकारी होते हैं वो बहुत बड़ी संख्या में होते हैं।
और क्या होता है, क्योंकि बहुत बड़ी सेना होती है, बहुत ज़्यादा अधिकारी होते हैं और इसलिए उस साम्राज्य में जो कर व्यवस्था होती है वो भी बहुत अच्छी की जाती है, बहुत सुनियोजित ढंग से की जाती है, ताकि जितने भी कर्मचारी हैं, चाहे वो प्रशासन के हैं, चाहे वो सेना के हैं, या जो अधिकारी हैं, चाहे वो सेना के हैं, चाहे वो प्रशासन के हैं, उनको जो वेतन है समय पर दिया जा सके और उस वेतन का भुगतान भी अच्छे ढंग से हो सके। बच्चों, अभी हमने बात की राज्य और साम्राज्य की, और हमने कहा कि जो अशोक था वो मौर्य साम्राज्य में पैदा हुआ था। अब आप सोच रहे होंगे कि मौर्य साम्राज्य में तो पैदा हुआ और उसको हम मौर्य वंश के नाम से भी जानते हैं। फिर एक प्रश्न आपके दिमाग में आ रहा होगा कि ये वंश क्या होता है। मौर्य तो हमने चलो मान लिया कि उनसे संबंधित है या किसी वजह से उनसे जुड़ा हुआ है, लेकिन वंश क्या होता है कि एक ही परिवार के सदस्य जो हैं बारी-बारी से कई पीढ़ियों तक राजा या सम्राट बनते हैं तो वो वंश कहलाता है। अभी हम बात कर रहे हैं मौर्य वंश की। अब जो मौर्य वंश था उसकी स्थापना चंद्रगुप्त ने की थी और चंद्रगुप्त की मौर्य साम्राज्य को स्थापित करने में जो एक उसका मंत्री था कौटिल्य, जिसको विष्णुगुप्त या चाणक्य भी कहते हैं, उसने बहुत ज़्यादा मदद की थी। और चंद्रगुप्त ने एक बहुत लंबे समय तक शासन किया और उसके बाद उसका जो बेटा था बिंदुसार, वो राजा बना और फिर बिंदुसार के बाद उसका बेटा अशोक राजा बना। तो एक प्रकार से हम देखते हैं कि एक ही परिवार में एक के बाद एक राजा हो रहे हैं। तो इस प्रकार की जो व्यवस्था है उसको हम कहते हैं वंश। तो ये जो वंश व्यवस्था है ये हमें मौर्य साम्राज्य में नहीं देखने को मिलती। उसके बाद भी कई ऐसे साम्राज्य आए या वंश आए, जैसे गुप्त वंश, ये हम आने वाले अध्याय में देखेंगे। और इसके साथ-साथ हम सातवीं में देखेंगे कि किस प्रकार दिल्ली सल्तनत में पांच प्रमुख वंशों ने शासन किया, फिर उसके बाद मुगल वंश ने शासन किया। तो एक प्रकार से दोबारा से हम फिर कह रहे हैं कि जब एक ही परिवार के सदस्य बारी-बारी से राजा बनते रहते हैं कई सालों तक, तो वो वंश कहलाता है। अब चूंकि हम अशोक के बारे में पढ़ रहे हैं और उसके मौर्य वंश के बारे में पढ़ रहे हैं, तो हमें मौर्य वंश के बारे में और जानकारी जानना बहुत जरूरी है। आइए मौर्य वंश के बारे में और जानकारी प्राप्त करें। मौर्य वंश के बारे में हमें जानकारी जो चंद्रगुप्त का मंत्री था चाणक्य या विष्णुगुप्त या कौटिल्य, उसका एक ग्रंथ है अर्थशास्त्र, उसमें हमें मौर्य साम्राज्य के बारे में बहुत जानकारी मिलती है। साम्राज्य में बहुत से नगर थे। यहाँ पर एक मानचित्र दिया गया है।
हम यहाँ पर उस मानचित्र में उन नगरों को काले बिंदुओं से दर्शा रहे हैं जो उस साम्राज्य में बहुत प्रसिद्ध नगर थे, जैसे पाटलिपुत्र, उज्जैन और तक्षशिला। जो पाटलिपुत्र था वो इस साम्राज्य की राजधानी थी। तक्षशिला उत्तर पश्चिम और मध्य एशिया के लिए आने जाने का मार्ग था। दूसरी तरफ उज्जैन उत्तरी भारत से दक्षिणी भारत जाने वाले रास्ते में पड़ता था। शायद नगरों में व्यापारी, सरकारी अधिकारी और शिल्पकार रहा करते थे। साम्राज्य के बहुत बड़े क्षेत्रों में किसानों और पशुपालकों के गांव बसे हुए थे। मध्य भारत जैसे इलाकों में ज़्यादातर हिस्सा जंगलों से भरा हुआ था। वहाँ पर लोग फल फूल का संग्रहण और जानवरों का शिकार करके जीविका चलाते थे। साम्राज्य के अलग अलग इलाकों में लोग भिन्न भिन्न भाषाएं बोलते थे। वे लोग शायद अलग अलग प्रकार का भोजन करते थे और यहाँ तक कि अलग अलग किस्म की पोशाक भी पहनते थे। बच्चों, जैसा कि अभी हमने पढ़ा कि जो मौर्य साम्राज्य था एक बहुत ही बड़ा साम्राज्य था। अब एक बड़े साम्राज्य को चलाने के लिए एक बहुत ही अच्छे प्रशासन की आवश्यकता होती है। अब वो प्रशासन कैसे चलता था, आइए उसके बारे में थोड़ा सा जानें। चूंकि मौर्य साम्राज्य बहुत बड़ा था, इसलिए अलग-अलग हिस्सों पर अलग-अलग ढंग से शासन किया जाता था। पाटलिपुत्र और उसके आसपास के इलाकों पर सम्राट का सीधा नियंत्रण था। इसका मतलब यह हुआ कि इस इलाके के गांव और शहरों के किसानों, पशुपालकों, शिल्पकारों और व्यापारियों से कर इकट्ठा करने के लिए राजा अधिकारियों की नियुक्ति करता था। जो राजा के आदेशों का उल्लंघन करते थे, अधिकारी उनको सजा भी देते थे। इनमें से कई अधिकारियों को वेतन भी दिया जाता था। संदेशवाहक एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते थे और राजा के जासूस अधिकारियों के कार्यकलाप पर नज़र रखते थे। इन सबके ऊपर सम्राट था, जो राज परिवार एवं वरिष्ठ मंत्रियों की सहायता से सब पर नियंत्रण रखता था। अब बच्चों, जैसा कि हमने कहा कि मौर्य साम्राज्य बहुत बड़ा था और उसकी जो राजधानी थी पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र से वहाँ से रह कर के पूरे साम्राज्य की देखरेख नहीं की जा सकती थी। जैसा कि आप जानते हैं कि भारत, भारत में क्या है, भारत का अगर देखा जाए जो शासन है वो दिल्ली से होता है, लेकिन क्या है कि दिल्ली से अच्छे ढंग से शासन हो सके इसके लिए क्या किया गया, भारत को राज्यों में बांटा गया है। और राज्यों में किस प्रकार आप देखते हैं कि मुख्यमंत्री और जो राज्यपाल हैं उनकी मदद से वहाँ पर शासन किया जाता है। उसी प्रकार मौर्य साम्राज्य में भी जो, क्योंकि साम्राज्य बहुत बड़ा था, उसको कई भागों में बांटा गया था और उनको प्रांत कहा जाता था।
अब क्या होता था कि इन प्रांतों को संभालने के लिए या प्रांतों को देखने के लिए जो राजकुमार होते थे उनकी नियुक्ति की जाती थी राज्यपाल के रूप में, क्योंकि अगर वो पारिवारिक सदस्य होंगे तो वो अच्छी तरह से ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकेंगे और अच्छा नियंत्रण भी रख सकते थे, इसलिए उनकी नियुक्ति की गई थी। जैसे यहाँ पर जो प्रांत थे, जैसे हमने पहले बात की थी कि जो तक्षशिला है या फिर जो उज्जैन है, उनकी राजधानियों से वहाँ पर बैठ कर के शासन व्यवस्था की जाती थी प्रांतों की, और सारी की सारी जो प्रांतों की सूचना थी वो जो केंद्रीय राजधानी पाटलिपुत्र थी वहाँ तक पहुँचा दी जाती थी। प्रादेशिक केंद्रों के बीच विस्तृत क्षेत्र थे। इनके इलाकों में मौर्य शासक सिर्फ मार्गों और नदियों पर नियंत्रण रखने की कोशिश करते थे, जो कि आवागमन के लिए महत्वपूर्ण थे। यहाँ से उन्हें जो भी संसाधन कर और भेंट के रूप में मिलते थे उसे इकट्ठा किया जाता था। उदाहरण के लिए अर्थशास्त्र, जैसा कि हमने पहले कहा था कि चाणक्य के द्वारा लिखी हुई यह किताब है, उसमें लिखा गया है उत्तर पश्चिम कंबल के लिए और दक्षिण भारत सोने और कीमती पत्थरों के लिए प्रसिद्ध था। संभव है कि संसाधन नजराने के रूप में भी इकट्ठे किए जाते थे। बच्चों, अभी हमने एक शब्द का प्रयोग किया है, नजराना। नजराना क्या होता है? एक प्रकार से उपहार होता है और इसको जो आसपास के लोग होते थे या जो सीमांत क्षेत्रों के राजा होते थे वो राजा को आकर के उपहार दिया करते थे। ये कर से अलग है। कर एक ज़रूरी चीज़ था जो अवश्य ही जिसका भुगतान करना होता था, जबकि नजराना जो था या उपहार जो था वो अपनी इच्छा से लोग आकर के राजा को दिया करते थे। आइए बच्चों, अब हम जो मौर्य साम्राज्य का सम्राट था उसके बारे में जानकारी प्राप्त करें। अब यहाँ ये जो जानकारी है हमें कैसे मिलती है, इसकी सबसे अच्छी जानकारी जो चंद्रगुप्त के दरबार में सेल्यूकस निकेटर का एक राजदूत था, चंद्रगुप्त की सभा में या दरबार में मैगस्थनीज, वो अपनी किताब इंडिका में राजा के बारे में बहुत अच्छे शब्दों में वर्णन इस प्रकार करता है। सम्राट का जनता के सामने आने के अवसरों पर शोभा यात्रा के रूप में जश्न मनाया जाता है। उन्हें एक सोने की पालकी में ले जाया जाता है। उनके अंगरक्षक सोने और चांदी से अलंकृत हाथियों पर सवार रहते हैं। कुछ अंगरक्षक पेड़ों को लेकर चलते हैं। इन पेड़ों पर प्रशिक्षित तोतों का एक झुंड रहता है जो सम्राट के सिर के चारों तरफ चक्कर लगाता रहता है। राजा सामान्यतः हथियारबंद महिलाओं से घिरे होते हैं। वे हमेशा इस बात से डरे रहते हैं कि कहीं कोई उनकी हत्या करने की साजिश न करे।
उनके खाना खाने के पहले खास नौकर उस खाने को चखते हैं। वे लगातार दो रात एक ही कमरे में नहीं सोते थे। और जो इसी तरह मैगस्थनीज है, वो जो राजा के बारे में जानकारी या सम्राट के बारे में जानकारी देता है, वो जो उनकी राजधानी पाटलिपुत्र है उसके बारे में भी अपना एक विवरण छोड़ करके गए हैं अपनी जो किताब है इंडिका में। वो पाटलिपुत्र के बारे में क्या कहते हैं? यह एक विशाल और खूबसूरत नगर है। यह एक विशाल प्राचीर से घिरा है जिसमें 570 बुर्ज और चौंसठ द्वार हैं। दो और तीन मंजिल वाले घर लकड़ी और कच्ची ईंटों से बने हैं। राजा का महल भी काठ से बना है जिसे पत्थर की नक्काशी से अलंकृत किया गया है। यह चारों तरफ से उद्यानों और चिड़ियों के लिए बने बसेरों से घिरा है। और अंत में जंगल वाले इलाके आते थे। वहाँ रहने वाले लोग काफ़ी हद तक स्वतंत्र थे। उनसे यह उम्मीद की जाती थी कि वे मौर्य पदाधिकारियों को हाथी, लकड़ी, मधु और मोम जैसी चीज़ें लाकर दें। तो आइए बच्चों, अब हम ये देखें कि जो अशोक है उसको एक अनोखा सम्राट क्यों कहा जाता है। बच्चों, अशोक को अनोखा सम्राट इसलिए कहा जाता है क्योंकि उन्होंने अपने संदेशों के जरिए लोगों तक ये बात पहुंचाने की कोशिश की कि जो अहिंसा है वो किसी भी रूप में ठीक नहीं है। और ये काम उन्होंने अपने अभिलेखों के माध्यम से किया। उन्होंने अपने अभिलेख स्तंभों और शिलालेखों पर और शिलाओं पर खुदवाए और शिलाओं पर खुदवाए ताकि जहां भी लोग उनको देखें उसको पढ़ सकें और अपने दिमाग में उसको आत्मसात कर सकें। अभी हम बात कर रहे हैं कि अशोक जो है लोगों तक ये संदेश पहुंचाना चाहता था कि लोग अहिंसक बने, अर्थात हिंसावादी प्रवृत्ति को छोड़ें। आखिर वो ऐसा क्यों करना चाहता था? क्या उसके साथ कुछ हुआ था? कोई ऐसी घटना घटी थी जिसकी वजह से वो ये काम करने को आतुर हो गया था? बिल्कुल बच्चों, हम यहाँ पर बात करने जा रहे हैं अशोक के द्वारा लड़े गए एक युद्ध की। क्या हुआ था? अशोक के राजा बनने के आठ वर्ष बाद उसने कलिंग के साथ अपना एक युद्ध लड़ा। अभी तक क्या था कि अशोक का साम्राज्य या मौर्य साम्राज्य बहुत बड़ा हो चुका था, लेकिन जो कलिंग वाला हिस्सा, जो आधुनिक उड़ीसा है जिसको हम कहते हैं, वो अभी भी मौर्य साम्राज्य से बाहर था। और अशोक से पहले उसके पिता बिंदुसार ने भी उसको जीतने की कोशिश की थी, लेकिन सफल नहीं हो पाए थे। और इसीलिए अशोक चाहता था कि ये जो कलिंग है वो भी मौर्य साम्राज्य में शामिल हो जाए, और उसको जीतने के लिए कई दिनों तक युद्ध चला, जिसमें दोनों ही सेनाओं के, कलिंग की भी सेना और अशोक की सेना के भी लाखों जो सैनिक थे मारे गए और घायल हुए। और युद्ध भूमि में बाद में जब अशोक उस दृश्य को देखते हैं जिसमें बहुत से लोग क्या हैं, मरे पड़े हैं और उनके, उनकी जो बीवियां हैं वहाँ पर बिलख रही हैं, क्रंदन कर रही हैं और जो बच्चे हैं रो रहे हैं और चारों तरफ क्या है कि लाशों का अंबार लगा हुआ है। और जब अशोक इस दृश्य को देखता है तो उसके मन पे एक बहुत ही गहरा असर पड़ता है और एक प्रकार से वो पश्चाताप की आग में जलने लगता है और अपने आप को कोसने लगता है कि ये मुझसे क्या हो गया। एक भूमि के टुकड़े को प्राप्त करने के लिए मैंने इतने लाखों लोगों का खून बहा दिया। ओह, ये तो एक बहुत बड़ा पाप हो गया, मैं इससे कैसे मुक्ति पाऊं। वो एक प्रकार से अपनी इस मुक्ति का मार्ग सोचने लगा और उसको लगा कि ये जो काम हुआ है हिंसा वाला, इसको रोकने का सबसे अच्छा उपाय ये है कि मैं कुछ ऐसे संदेश लिखूं और लोगों तक पहुंचाऊं जो किसी भी तरह की हिंसा को दूर करें और विश्व में और हर जगह पर शांति स्थापित करने की दिशा में एक बहुत बड़ा कदम उठाएं। और ये जो संदेश थे उसने ऐसे ही नहीं लिखे थे। उसने क्या किया था, अपना एक धर्म चलाया था। वो बौद्ध धर्म से भी प्रभावित था और जो कलिंग वाली घटना घटी थी उसका भी उसके मन पर आक्रोश था। और बौद्ध धर्म से प्रभावित होना और कलिंग घटना से जुड़े होने की वजह से उसने अपना एक, कह सकते हैं, एक धर्म चलाया, जो हम कह सकते हैं एक प्रकार से धर्म था और उस समय जो प्राकृत भाषा थी उसमें उसको धर्म कहा जाता था। अब उसमें वो क्या कहता है कि किस प्रकार जो लोग हैं ये अगर जो धर्म में दी गई चीज़ें हैं उनका पालन करें तो विश्व में और उनके साम्राज्य में शांति हो सकती है और लोग हिंसा से दूर रह सकते हैं। आइए अशोक के धम्म की कुछ बातें हम जानें। अशोक के धम्म में किसी देवता की पूजा अथवा किसी कर्मकांड की आवश्यकता नहीं थी। उन्हें लगता था कि जैसे पिता अपने बच्चों को अच्छे व्यवहार की शिक्षा देते हैं, वैसे ही यह उनका कर्तव्य था कि वे अपनी प्रजा को निर्देश दें। वे बुद्ध के उपदेशों से भी प्रेरित हुए। ऐसी कई समस्याएं थीं जिनके लिए उनमें संवेदना थी। उनके साम्राज्य में अलग-अलग धर्मों को मानने वाले लोग थे और इससे कई बार टकराव पैदा हो जाता था।
जानवरों की बलि चढ़ाई जाती थी, दासों और नौकरों के साथ क्रूर व्यवहार किया जाता था। इसके अलावा परिवार में पड़ोसियों के बीच भी झगड़े होते रहते थे। अशोक ने यह महसूस किया कि इन समस्याओं का निदान उसका कर्तव्य है, इसलिए उसने धम्म महामात नाम के अधिकारियों की नियुक्ति की, जो जगह-जगह जाकर धम्म की शिक्षा देते थे। इसके अतिरिक्त अशोक ने अपने संदेश कई शिलाओं पर और स्तंभों पर खुदवा दिए। अधिकारियों को यह निर्देश दिया कि वे राजा के संदेश को उन लोगों को पढ़कर सुनाएँ जो खुद पढ़ नहीं सकते थे। अब आप सोच रहे होंगे कि अशोक ने उन स्तंभों या शिलालेखों पर क्या जो संदेश थे वो खुदवाए। आइए उसको भी थोड़ा सा जानें। मालिकों को अपने नौकरों के साथ अच्छा व्यवहार करना चाहिए, बड़ों का आदर करना चाहिए, छोटों को प्यार करना चाहिए, सभी जीवों पर दया करनी चाहिए, हर किसी को एक दूसरे के धर्म का आदर करना चाहिए, ब्राह्मणों तथा श्रमणों को दान देना चाहिए। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने लिखा है, उनके धर्म आदेश आज भी हमसे एक ऐसी भाषा में बात करते हैं जिन्हें हम समझ सकते हैं और जिनसे हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। और बच्चों, आपकी किताब में यहाँ पर एक चीन की दीवार का वर्णन किया गया है, आइए उसके बारे में भी थोड़ा सा जानें। मौर्य साम्राज्य के उभरने से थोड़ा पहले, लगभग 2400 वर्ष पहले, चीन में सम्राटों ने चीन की दीवार का निर्माण शुरू किया। इसे बनाने का उद्देश्य उत्तरी सीमा की पशुपालक लोगों से रक्षा करना था। अगले 2000 वर्षों तक इस दीवार का निर्माण कार्य चलता रहा, क्योंकि साम्राज्य की सीमाएँ बदलती रही। यह दीवार लगभग चौंसठ सौ किलोमीटर लंबी है तथा पत्थर और ईंट से बनी है। इसकी ऊपरी सतह सड़क जैसी चौड़ी है। इस दीवार को बनाने के लिए हजारों लोगों को काम करना पड़ा। हर 100-200 मीटर की दूरी पर इस पर निगरानी के लिए बुर्ज बने हुए हैं। तो बच्चों, इस प्रकार हमने अशोक, उसका जो साम्राज्य है, उसका जो वंश है, मौर्य वंश, उसके बारे में पढ़ा। किस प्रकार हमने ये भी देखा कि वंश क्या होता है, राज्य और साम्राज्य कैसे भिन्न हैं और कैसे किस प्रकार हमने जो मैगस्थनीज ने वर्णन किया है राजा का और पाटलिपुत्र का, और किस प्रकार जो अशोक का धर्म था उसके बारे में हमने पढ़ा। उम्मीद है आपको अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। फिर भी आइए हम कुछ प्रश्नों के माध्यम से जानने का प्रयास करेंगे कि आपको कितना समझ आया। पहले हम बहुविकल्पी प्रश्न करेंगे। प्रश्न एक, मौर्य साम्राज्य की स्थापना निम्न में से किसने की थी? अशोक, बिंदुसार, चंद्रगुप्त, कौटिल्य। बिल्कुल सही, मौर्य साम्राज्य की स्थापना चंद्रगुप्त ने की थी। प्रश्न दो, मौर्य साम्राज्य की राजधानी क्या थी?
विकल्प हैं पाटलिपुत्र, उज्जैन, तक्षशिला, सारनाथ। बिल्कुल सही, पाटलिपुत्र मौर्य साम्राज्य की राजधानी थी। प्रश्न तीन, मैगस्थनीज कौन था? एक राजा, एक यात्री, एक राजदूत, एक व्यापारी। बिल्कुल सही, मैगस्थनीज एक राजदूत था। प्रश्न चार, अर्थशास्त्र पुस्तक के लेखक कौन हैं? विकल्प हैं चंद्रगुप्त, अशोक, मैगस्थनीज, कौटिल्य। बिल्कुल सही, कौटिल्य अर्थशास्त्र पुस्तक के लेखक हैं। प्रश्न पाँच, कलिंग आधुनिक किस भारतीय राज्य का नाम है? तमिलनाडु, कर्नाटक, उड़ीसा, केरल। बिल्कुल सही, कलिंग जो है वो प्राचीन काल में उड़ीसा कहलाता था। अब हम लघु उत्तरात्मक प्रश्न करेंगे। प्रश्न एक, कलिंग के युद्ध का अशोक के मन पर क्या प्रभाव पड़ा? उत्तर, अशोक ने कलिंग को जीतने के लिए एक युद्ध लड़ा, लेकिन युद्ध भूमि में हिंसा और खून खराबा देखकर उन्हें युद्ध से वितृष्णा हो गई। तब उन्होंने निर्णय लिया कि वह भविष्य में कभी युद्ध नहीं करेंगे। प्रश्न दो, सम्राट अशोक ने धम्म के संदेशों को दूर दूर तक पहुंचाने के लिए क्या किया? उत्तर, उसने धम्म महामात नाम के अधिकारियों की नियुक्ति की जो जगह जगह जाकर धम्म की शिक्षा देते थे। अपने संदेशों को कई स्थानों पर शिलाओं और स्तंभों पर खुदवाया ताकि लोग उनको पढ़ सकें। अब हम एक निबंधात्मक प्रश्न करेंगे। प्रश्न, अशोक के धम्म की कुछ बातों या संदेशों को लिखें। उत्तर, मालिकों को अपने नौकरों के साथ अच्छा व्यवहार करना चाहिए, बड़ों का आदर करना चाहिए, छोटों को प्यार करना चाहिए, सभी जीवों पर दया करनी चाहिए, हर किसी को एक दूसरे के धर्म का आदर करना चाहिए, ब्राह्मणों तथा श्रमणों को दान देना चाहिए। तो बच्चों, इसी के साथ हमारा ये अध्याय समाप्त होता है। उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा। धन्यवाद।